बुड मॉर्निंग स्टूरेंस आम तॉनू अब में में चप्टर त्री स्टार्ट करें जिसमें आज को टॉपिक है सब्ट्रेक्शन और आज को फॉस्ट पॉइंट सब्ट्रेक्शन विद बॉरॉइंग फॉर एक्जामबल यहा पर उमने कोषनल लिखा है इसब्ट्रेक्श पॉस्ट्रेक्शन प्रस्टी स schemes को सब्ट्रेक्शन पर एंकिया करना है 53 में से 47 को लिए करना है तो फ्लस दिंगे हमने आप एक box draw कर रखा है जिसमें हमने numbers के 1s or 10th place को show किया है पहले हम इस box में bigger number लिखेंगे 73 और उसके नीचे smaller number 47 अब हम subtract कैसे करेंगे तो step 1 है subtract the ones first पहले हम 1s place की numbers को subtract करते है but we cannot subtract 7 from 3 but we cannot subtract 7 from 3 but we cannot subtract 7 from 3 because 3 is smaller number and 7 is bigger number तो हम पहले 3 को bigger number बनाएंगे let us borrow 1s from 7 तो हम 3 को bigger number बनाने के लिए क्या करेंगे 10th place से 1 number बॉरो करेंगे जैसे यहाँ पे 7 है तो हम 7 में से 1 number लेंगे 7 किस place पे 10th place पे तो 7 into 10 is equal to 70 और अगर हम इसमें से 1 लेते हैं तो 1 into 10 is equal to 10 plus 3 13 तो यहाँ पे हम इस circle में लेकेंगे 13 हमने 3 को bigger number बना दिया तो हम 3 कट कर देंगे तो हम 13 में से 7 सब्ट्रक्ट कर सकते हैं 13 minus 7 is equal to 6 और जब हमने 1s place के numbers को सॉल्व कर लिया है तो हम स्टेप 2 देखें सब्ट्रक्ट 10s now अब हम क्या करेंगे 10s place के numbers को सब्ट्रक्ट करेंगे तो 10s place में कौन से numbers थे 7 & 4 तो 7 में से हमने 1 बौरो किया था यहाँ पे कितना बचकिया होगा 7 में से 1 हमने निकाल दिया तो 6 6 minus 4 is equal to 2 तो टोटल अंसर है 26 2 10s plus 6 1s तो इसी बेस पे आपको आगे की questions को आज सॉल्व करना है और आज हम सॉल्व करने वाले है exercise 3.4 के questions को 1st question है जिसमें bigger number 62 & smaller number 38 तो पहले हम once place की numbers को सॉल्व करेंगे सब्ट्रक्ट करेंगे तो once place में कौन से numbers है 2 & 8 तो 2 में से 8 कैसे सब्ट्रक्ट कर सकते है 2 smaller number 8 bigger number 2 को हम पहले bigger number बनाएंगे 2 को bigger number बनाने के लिए मैं क्या करना पड़ेगा 10s place से 1 बढ़ो करना पड़ेगा 6 से 1 लेंगे तो 6 में से 1 ले लिया तो 10 प्लस 6 10s place पर हम 1 लेंगे तो वह क्या होगा 10 होगा 6 into 10 is equal to 60 तो हम इसमें से 1 लेंगे तो क्या हो जाएगा 1 into 10 is equal to 10 10 plus 2 is equal to 12 तो 12 में से हम 8 सब्ट्रक्ट कर सकते हैं 12 minus 8 is equal to 4 अब हम 10s place के numbers को सब्ट्रक्ट करेंगे जब हमने 6 में से 1 बोरो किया था तो यहां कितना बच किया होगा 5 5 minus 3 is equal to 2 total answer 24 इसी तरह आगे को सॉल्व करेंगे और यह कोस्चन आपको अपने मैट्स बुक में भी सॉल्व करने हैं इसी तरह से ओके थांक्यू